कोशल ने हाल इमेक इंटर्व्यू के दोरान कहा कि वह शारुक खान सल्मान खान और इत्तिक रोशन की तुलना में खुद को स्टार नहीं मानते हैं उन्होंने बताए कि आज के दोर में स्टार्डव किसी स्टेंड कॉफी के जैसे हैं जिसे जब चाये तब हासिल किया जा सकता है हाला कि विक्की इन चीजों में विश्वास नहीं रखते विक्की से सवाल किया गया कि वो ऐसा क्यों कहते हैं कि वो एक्टर होने के बावजुद वो स्टार्डव का पीछा नहीं कर रहे हैं क्या वो वाकई खुद को स्टार मानते हैं इस पर विक्की ने कहा कि उनके लिए फिल्म कहो ना प्यार है में रितिक रोशन एक असली स्टार थे उस वक्त को याद करते हैं विक्की ने कहा उस वक्त रितिक को उनके फैन से जो प्यार मिला था वो वाकई बहत खास था मैं भी उनसे मिलना चाहता था मेरे पिता एक फिल्म टेक्निशियन थे और उन्होंने रितिक के साथ काम भी किया था इसके बावजुद में उनसे केवल एक बार ही मिल सका मुझे उनसे मिलने के लिए महनत करनी पड़ी सोशल मीडिया के दोर में फैम के बारे में बात करते हैं विक्की ने कहा आज सोशल मीडिया की पहुँच ऐसी है कि कोई भी शक्स केवल तभी स्टार है जब तक वार न्यूज में आफे सोशल मीडिया पर ट्रेंट पर रहा है एक असली स्टा को शारुक खान, सल्मान खान और इरितिक की तरह एवर्ग्रीन होना चाहिए पहले बॉलिवुड में दशकों की मेहनत के बाद स्टार्डम मिलता था और वो शोरत जिंदगी भर के लिए होती थी आज के दौर में स्टार्डम इंस्टेंड कोफी की तरह आसानी से हासिल किया जा सकता है अपॉलो, फैंस, ब्लूटिक और प्रमोशन भी खरीच सकते हैं आज का स्टार्डम फासफूट की तरह है फैंसे मुझे जो प्यार मिला उसके लिए मैं आभारी हूँ लेकिन मैं स्टार की तरह मैसुस नहीं करता हूँ इसी के साथ बने रहें राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद